मुलस्का के अंदर हमने डखे हुए हैं सॉफ्क बॉडिड एनिमल्स और यह हमारे ट्रिप्लो ब्लास्टिक सीलो मेट बाइलेटरली सिमेट्रिकल और गैनिजम्स का दूसरा फाइलम है और फाइलम मुलस्का जो है यह एक हाईली डाइवर्स क्रूप है डाइवर्स का मतलब है कि इसके अंदर बहुत सारे इनक्लूड़िड हैं और देखने में एक दूसरे से काफी मुख्तिलिफ नजर आते हैं काफी मुख्तिलिफ टाइप के और गैनिजम्स यहां पे मौजूद है यह इन वर्टीब्रेट्स का दीड की हर्टिजिनल और गैनिसम्स में नहीं होती उनका दूसरा सबसे बड़ा है और इसके तकरीवन पचास हजार लिविंग स्वीशीज इस वक्त जो लिविंग है वो मौजूद है यह सारे के सारे और के लिएनिजाटि यहांनी बाडिक में और यह सब्सक्राइब बाइलेटरली सिमिट्रीकल है यानि के बॉडी को सिरफ एक प्लेंग में डिवाइड किया जा सकता है दो इकुल हाफ में और गन्स जो है वो पेर्श की फॉर्म में मौजूद होते हैं और इन में से अक्सर और गैनिजम्स के अंदर एक शेल मौजूद होता है जैसे कि आप य सिलोम की वज़ा से तो इसके अंदर भी हाइली एडवांस्ट और गन सिस्टम मौजूद है यह जो सिलो मौलस का है यह वाइडली डिस्ट्रिब्यूटिर है इनके हर किसम के हैबिटेट में तकरीवर यह पाए जाते हैं कुछ ऐसे हैं जो सिरफ मरीन वाटर के अंदर पाए आपको कटलफिश दिखाई है इसी तरह स्कूइड और ऑक्टोपस वगयरा जो है वह वाटर के अंदर पाए जाते हैं इसके मकाबले में कुछ ऐसे हैं जो ट्रेस्ट्रियल एंवाइर्मेंट के अंदर पाए जाते हैं मॉइस्ट प्लेसिस को मिलते हैं मिसाल के तोर पे यह हैं डावर्स फॉड़ी फॉर्म्स हैं लेकिन कुछ जनरल फीचर ऐसे हैं जो इन सब के अंदर मौजूद हैं कॉमन फीचर हैं मिसाल के तोर पर इनकी बॉड़ी जो है वह बाहर से एक आउटर लेयर एपिथीलियम पर मुस्तमिल होती है जिसको हम कहते हैं मैंटल मैंटल कै है यह सुरी मैंटल एपिथीलियम की लेयर है यह सिक्रिट्री एपिथीलियम होती है यानिके ग्लैंड होता है और यह आम तर पे शेल परद्यूस करने का काम करती है यह बादर आप देख सकते हैं कि यह एक शेल मौजूद है कैलशिम कारबोनेट का बना हूआ और यह परद यूज करती है शेल का क्या काम है शेल जो है वह जाहिरा एक प्रोटेक्टिव कवर हार्ड कवर है जो इन और्गैनिजम्स को क्योंकि सॉफ्ट बॉडिड और्गैनिजम्स है कोई प्रॉपर स्केलेटन हो गारा मौजूद नहीं है तो नाजुक होते हैं तो इसके लिए इनके है लोको मोशन में कई और्गैनिजम्स जो हैं फिर इस फाइलम में ऐसे भी हैं जिन्हों ने इस शेल से अपने सिरे से जान चुडा लिए है ताके वह एक्टिवली मूव कर सकें फिर इसके अलावा इनकी जो बॉड़ी है वो सॉफ्ट होती है और अन सेग्मेंटेट तो इनकी बॉड़ी के अंदर को प्रॉपर सेग्मेंट मौजूद नहीं होते बॉड़ी को आप तीन पार्ट के अंदर डिवाइड कर सकते हैं एक इनके अंदर हैड होता है फिर इसके अलावा यह सारे इंटरनल ऑर्गन होते हैं जिनको हम विस्रल मास कहते हैं और इसके अ पर इसके अंदर सारे इंटरनल ऑर्गन मौजूद हैं और यह शैल जो है हमने पहले बात की कि मैंटल इसको सिक्रीट करता है पिर बाद दफ़ा मैंटल कैविटी में कुछ स्पेसिज पाई जाती है खाली जगा होती है शैल के और मैंटल के दरमयान में जिसको मैंटल कैवि है और यह मैंटल कैविटी कहलाती है और इसके अंदर गिल्ज उगरा मौजूद होते हैं रेस्पाइरेशन के लिए फिर इसके अलावा कही और्गैनिसम्स के अंदर मूँ के अंदर यह जो है एक स्पेशल स्ट्रक्चर पाया जाता है टंग लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम रैडूला कहते हैं और यह रैडूला को आपको बढ़ा करके दिखाएं तो आप देखेंगे कि यह जबान है टंग है और इसके उपर यह चोटे-चोटे से कांटे हैं और यह कांटे जो हैं यह लीव को या किसी और सर्फेस को जिसको यह खा रहे हूं उसको यह उखाड के टुकडों में तोड़के खाने में हेल्प करते हैं अगर इसको एलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के नीचे दे आप्ड़ी को जो है वो खुरच के खा सकते हैं तो यह टंग जो है यह इसको हम कहते हैं रेस्टिंग टंग क्यूंकि यह जिस चीस के अपर लगती है उस चीज़को पकाड़के खींच लेती है अपनी तरफ तो ये रैस्पिंग टंग कहलाती है और इसका टेक्निकल नेम जो है वो है रैडिूला फिर इनके अंदर एडवांस्ट और्गन सिस्टम्स मौजूद हैं मिसाल के तोर पे इनके अंदर एक प्रॉपर डाइजेस्टिव सिस्टम है जिसमें एक प्रॉपर माउथ है और एक इनस की ओपनिंग है यहां पर आप नजर आ रही है इनस की ओपनिंग है और यह जो है डाइजेस्टिव ट्रैक जो है इसके मुक्तलिफ पोर्शन्स है और इसके अंदर डाइजेस्टिव ग्लैंड्स साथ शामिल है और हर पोर्शन जो डाइजेस्ट करने का काम करता है excritory system जो है वो इनके अंदर specialized structures पर मुझते मिल है जिनको हम nephridia कहते हैं nephron कहते हैं nephros का मतलब होता है kidney तो यह kidney like structure है जिसको हम nephridium कहते हैं यह pair की form में यहां पे nephridium मौझूद है इसके अलावा circulation के लिए इनके अक्सरिया स्पीशीज जो है उनके अंदर open circulatory system मौजूद होता है open circulatory system का मतलब यह है कि सिलोम जो है उसी के अंदर blood भरा हुआ होता है सिलोम के अंदर further सिलोम की partitions हुई होती है छोटी छोटी spaces बनी होती है जिनको हम sinuses कहते हैं उन sinuses के अंदर blood जो है वो filled होता है और एक muscular heart इनके अंदर मौजूद है जो constantly sinuses के अंदर blood को flow करते रहने का काम करता है blood के अंदर oxygen केरी करने के लिए एक respiratory pigment भी मौजूद है जिसको हम कहते हैं hemocyanin heme कहते हैं blood को और cyan color जो होता है यह bluish green color को हम cyan कहते है तो यह जो है इनका respiratory pigment या इनका blood जो है वो bluish green color का होता है और जो है इसको हम hemocyanin कहते हैं तो इन organism के अंदर ज्यादा तर open circulatory system मौजूद है सिलों के अंदर ही blood भरा हुआ होता है और heart इसको pump करता है और blood जो है उसको इसके अंदर hemocyanin एक protein मौजूद है जो oxygen carry करने का काम करती है कुछ species मिसाल के तोर पे cephaloports या octopus वगारा के अंदर जो है closed circulatory system मौजूद है blood जो है वो blood vessels के अंदर ही रहता है ये cavities वगारा के अंदर नहीं होता बलके बकाईदा तोर पे blood के लिए vessels होती है उसके अंदर होता है फिर respiratory system जो है वो अक्सर species के अंदर जो organisms पानी के अंदर रह रहे हैं उनके अंदर gills होते है proper for example यहाँ पर आपको gills नजर आ रहा है इसके थूँ gas exchange होती है या फिर land के ओपर जो organisms रह रहे हैं मिसाल के तोर पे snail है तो snail के अंदर ये जो mental है ये epithelium है सिक्रीट्रिय epithelium जिसने body को cover किया हुआ है तो उस mental का ही काम जो है वो gas exchange करना हो गया है तो ये mental इसको हम कहते हैं कि ये lungs में convert हो गई है जो organisms खुशकी पहर रहे हैं उन में mental जो है वो हवा में gas exchange करने के लिए lungs के तोर पे modify हो चुकी है nervous system जो है वो three pairs of ganglia पे मुश्तमिल है ganglia कहते हैं group of neurons को और हर एक pair जो है एक pair head के अंदर मौजूद होता है एक visceral organs में मौजूद होता है और एक pair जो है वो foot में मौजूद है और हर pair जो है वो अपने अपने region के functions को control करता है locomotion के लिए इनके अंदर यह नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि यह muscular foot है और यह foot जो है यह locomotion में help करता है locomotion आम तोर पे बहुत slow होती है क्योंके shell जो है वो काफी इनका heavy होता है उसकी वज़ासे यह move नहीं कर सकते कई और ऐसे organisms हैं जिनके अंदर सीरे से shell है ही नहीं जो सीरे से shell की वज़ा से उनका वज़न इतना ज़्यादा है कि वो move नहीं कर सकते हैं और उनको हम कहते हैं कि यह sessile है reproduction जो है वो आम तोर पे sexual होती है sexes जो है separate होती है यानि कि male और female individuals अलग-अलग होते हैं fertilization होती है और larva बनता है जिसको हम ट्रोकोफोर लार्वा कहते है इन organisms को हमने six major classes में divide किया हुआ है और इन में से हम पढ़ेंगे तीन classes जो के हैं class gastropoda bivalvia और cephalopoda सबसे पहली class जो है class gastropoda और gastropoda जो है इनको हम कहते हैं gastro का मतलब होता है पेट और poda कहते है पाउं को तो gastropoda का मतलब है कि इनके अंदर मनलब superficially देखें तो एक ये पेट वाला region है और एक ये नीचे foot वाला region है तो body दो इसो में divided बड़ी easily नजर आती है तो इनको हम gastropoda कहते है इनकी body जो है वो asymmetrical होती है asymmetrical इसलिए होती है कि इनका shell जो है वो आम तोर पे body के एक तरफ twisted होता है तो उसकी विज़ा से body जो है bilateral body जो technically होनी चाहिए वो थोड़ी सी asymmetrical हो गई है ये जो shell है एक ही piece का बनावा होता है एक ही बड़ा सा टुकड़ा होता है single piece पे मुझतमिल है और आम तोर पे quiet होता है और जरूरत पढ़ने पर ये complete organism जो है इसका head और ये जो foot है ये सारे का सारा shell के अंदर चला जाता है और ये hide कर सकता है अपने predators उगहरा से अब ये जो gastropod individuals है ये aquatic भी हो सकते हैं कुछ पानी के अंदर रहते हैं कुछ खुश्की के ऊपर रहते हैं aquatic species के अंदर breathing के लिए gills मौजूद है जिनके जरीए से ये सांस लेते हैं terrestrial species जो है उनके अंदर mental cavity जो है वो ही convert हो गई है lungs में और वो हवा में gas exchange के लिए बनी हुई है examples इसके अंदर आ जाती है helix espersa जो के आपका common garden sale है ये उपर वाली figure के अंदर आपको दिखाया हुआ है और limax या slug है slug जो है ये देखने में snail जासा ही होता है सिरफ इसमें फर्क ये होता है कि इसके उपर head नहीं होता आपको एक बड़ा सा foot और head आपको नज़र आ रहा है यहाँ पे shell कोई proper मौजूद नहीं है तो इस वज़ा से ये जो और्गैनेजमन को हम slug कहते है फिर एक और group जो है वो by valvia कहलाता है या इसको हम palessi poda भी कहते हैं by valvia का मतलब by का मतलब होता है to valvia टुकड़ों को कहते है वाल्ब्स को कहते है तो by valvia जो है इनका shell actually दो टुकड़ों पर मुझतमिल होता है इसलिए by valvia कहलाते है ये और्गैनेजम्स जो है bilaterally symmetrical हैं और सारे का सारे aquatic हैं इनकी body जो है ये literally compressed होती है literally compressed का मतलब है कि ये sides से थोड़ी सी दबी हुई होती है ऐसे लगता है कि left और right side से किसी ने इसको पकड़ के दबा दिया है और ये compressed body होती है shell जो है उसमें दो piece होते हैं और दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े होते हैं gills जो हैं वो flat होते हैं plate like होते हैं और इसके अंदर example है mitilis ये उपर सबसे पहली diagram के अंदर आपको mitilis marine muscle दिखाई हुई है अगर आप साहिली लाकों पे जाएं तो वहाँ पे साहिल पे आपको इस तरह के shells काफी सारे पड़ेवे मिल जाते हैं marine muscle है फिर इसी तरह anodonta है fresh water muscle या आम तोर पे lakes में और ponds वगएरा में और rivers के अंदर पाई जाती है और इसी तरह Austria या वेस्टर है जिससे आपको जो है मुती निकलते हैं या कई मुल्गों में इनको खाया भी जाता है तो यह जो हैं तीनो by valves हैं by valve या के member हैं तीसरी जो class है वो है cephalopoda और cephalon हम कहते हैं head को और poda कहते हैं legs को तो यह देखने में ऐसे लगता है कि एक बड़ा सा head है और उस head के साथ काफी सारी टांगें जुड़ी ही है तो इस वज़ाद से इसको हम cephalopoda कहते हैं यह organism जो हैं यह highly developed है और बहुत ज़्यादा active भी होते है इनके अंतराम तोर पे shell मौजूद नहीं होता तो इस वज़ाद से यह काफी तेजी के साथ move कर सकते हैं bilaterally symmetrical organisms है completely body जो है वो 200 में इसको असानी के साथ divide किया जा सकता है एक plane के तुरू काटने पे मिसाल के तौर पे यह आपके पास जो यहां से अगर मैं इसको divide करूँ तो एक यह इसकी left side है और एक right side है organs जो है वो page की form में मौजूद है यहां से यह दो equal life में पढ़ सकता है body जो है वो dorsal ventrally flattened होती है dorsal ventrally flattened का मतलब है कि यह कमर और पेट की तरफ से इसको रखके दबा दिया गया है तो थोड़ी सी flat सी body होती है सारे के सारे aquatic हैं और इनके अंदर shell या तो बहुत छोटा होगा या skin के नीचे की तरफ मौजूद होगा या सीरे से मौजूद ही नहीं होगा examples आ जाती हैं लोलीगो या squid ये first diagram के अंदर आपको लोलीगो दिखाया है फिर cuttlefish या सीपिया है और इसी तरह octopus जो है ये बहुत ही मशूर cephalopods है giant squid जो है इनमें से वो सबसे बड़ा invertebrate है इसकी बात हम आगे चलके करेंगे mollusk जो है ये बहुत ही important है कई ऐसे हैं जो नुकसान पहुँचाते हैं बहुत सारे ऐसे हैं जो फाइदा भी देते हैं मिसाल के तोर पर slugs जो हैं ये आम तोर पर gardens को और fields को नुकसान पहुँचाते हैं कैसे नुकसान पहुँचाते हैं ऐसे नुकसान पहुँचाते हैं यह लीव्स को खाते हैं लीव्स को चलो खाते ही हैं इसके अलावा यह कई दफा जड़ों को काट देते हैं और यह तनों गारा को काट देते हैं और इसकी विज़ा से प्लांट्स को किल कर देते हैं इसके लावा यह स्टिकी सिक्रीशन्स करते हैं जहां भी यह मूव कर रहे ह आपने पीछे चिप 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 ऐसे मटीरियल की एक लाइन छोड़ जाते हैं जिसकी विजा से इनको गार्डन पैस्ट समझा जाता है और इन से जान चुड़ाने की कोश्चें की जाती है फिर इस तरह शिप वर्म है शिप टेरीडो जीनस है उससे बिलॉंग करते हैं और य जो ये कश्टियों की लकड़ी होती है उसके अंदर या आम तोर पे जैसे कि आप यहां पे देख सकते हैं कि ये उसके अंदर सुराख कर देते हैं अपने घर बनाने के लिए और उसकी विजा से शिप जो हैं वो कई रफार डूब जाती हैं बहुत सारी स्पीशी जो हैं इसी तरह आज इस्या पसिफिक के मुमालिक में जिसमा जापान और कोरिया हो जाते हैं वहां पे इनको बहुत शौक से खाया जाता है और यह यह कि मुंदट यह व्यक्त ऽूद्व जाते हैं और बहुत महगे मिलते हैं पिर इन मैंसे कई कि श्यार्वाइब बटने कम बटन जो हैं वो सिर्फ इनके शेल्स से ही बनते थे अमेरिका वगयरा में इनके शेल्स जो हैं उनको टार में या वो ब्लैक सा माटीरियल लुक जो होता है उसके अंदर मिला के और रोड्स बनाने के लिए इस्तमाल किया जाता है अगर आप कराची के साहिल पर जाएं तो वहां पर आपको इनके शेल्स के मुलस्क के शेल्स के बने हुए और्नमेंट्स मिल जाएंगे सजावटी चीज़ें मिल जाएंगी हार वगयरा या शोपीस वगयरा तो और्नमेंट्स बनाने के लिए shells को इस्तमाल किया जाता है इसके अलावा oysters जो हैं उन से आपको pearls मिलते हैं ये सच्चे मोती जो होते हैं ये आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं तो ये oysters से हासिल होते हैं फिर इसके अलावा ये organisms जो हैं वो काफी interesting भी है in the sense कि octopus जो है इसकी brain बहुत ही ज्याद इस शो कर सकता है मिसाल के तोर पर ये चीजों को सीख सकता है और याद रख सकता है लैब के अंदर आप इसको मुख्तलिफ सिंबल्स के नितिये में different responses शो करने के training दे सकते हैं इसी तरह आप यहाँ पर जैसा कि देख सकते हैं कि एक octopus को उन्होंने बंद किया एक bottle के अंदर और उपर screw cap जार लगा दिया है screw cap लगा दिया जार के उपर तो ये अंदर से ही उसको गुमा के खोल के और बाहर निकल सकता है इसी तरह octopus जो हैं वो अपने skin का color change करने की भी सलाइयत रखते हैं फिर इसके लावा giant squid जो है ये सबसे बड़ा invertebrate है invertebrate organisms में से size में सबसे बड़ा है और तकरीबन 15 मीटर तक का हो सकता है उसके मकाबले में humans जो हैं वो इससे तकरीबन 10 टाइम चोटे हैं क्योंकि ये 1.6 से 1.7 मीटर तक हमारी total नंबाई होती है उसके मकाबले में giant squid जो है वो तकरीबन 15 मीटर तक size में grow कर सकता है आज के lecture में हमने mollusks के बारे में पड़ा है जिनको हम soft bodied animals कहते हैं ये सारे के सारे triploblastic silomates है यानिके इनके अंदर silom मौजूद है और triploblastic है इनकी body आम तोर पे एक shell के अंदर covered होती है और shell को produce करती है एक special epithelium body की outer covering जिसको हम कहते हैं mental और ये mental जो ह है वो बहुत सारे important functions perform करती है मसलन एक तो ये shell produce करती है इसके अलावा land animals के अंदर ये जो है lungs का का काम भी करती है organ systems जो है वो इनके अंदर highly advanced हमने देखा के मौजूद है complex nervous system है इसके अलावा digestive system काफी advanced है इसके अलावा excretion के लिए इनके पास ने फ्रीडिया है circulatory system भी मौजूद है और classify हम करते हैं इनको six classes में जिन में से तीन हमने study की है पहली क्लास है gastropoda जिसके अंदर snails और slugs औगरा आ जाते हैं फिर फैलो पोड़्स है जिनके अंदर squid और octopus औगरा आ जाते हैं और इसी तरह बाई वालविया हैं जिनके shells दो टुकड़ों पर और आ जाते हैं तक्यों